जितना जल्दी करवा दिजेगा उतना अच्छा है समझ गए ना कहा है कि कौँची जब कब सुनोगा होगा कोई जानता है जी नमस्कार आप दीख्रे न्यूस फोर्नेशन और मैं हूँ सांथपना आपके साथ कहीं पर निगाही, कहीं पर नशाना अगर ये सियासत में हो जाए तो कई सवालों को जन्म दे देता है और सियासत में भूचाल आना तैम आना जाता है कुछ ऐसा ही बिहार की सियासत में भी देखने को मिल रहा है जहां बिहार के मुख्यमंतर नितीश कमार के बयान में कई सवालों को बिहार की सियासत में जन्म दे दिया है लोग ये समझ नहीं पा रहे कि आने वाले दुनों में आखरकार बिहार की राजुनीती का रुख किस तरफ होगा आने वाले दुनों में राजुनीती में क्या बड़ी हल्चल मचने वाली है दरसल नितीश कुमार ने जब से लोगसभा चुनाव के बारे में ये कहा है कि ये जरूरी नहीं कि लोगसभा चुनाव अगले साल निर्धारत समय पर ही हो इस साल भी चुनाव कराए जा सकते हैं जिसके बाद लोगों की परिशानिया बढ़ गई हैं बिहार की राजनीती में हल्चल काफी जादा तेज हो गई है अब ऐसा माना जा रहा है कि मुक्षे मंतर नितीश कुमार मिड टर्न टर्म चुनाव की तैयारी में है जहां उनका निशाना लोगसभा चुनाव के साथ साथ विधान सभा चुनाव पर भी है और ऐसा माना जा रहा है कि बिहार के सीम अब विधान सभा चुनाव को लेकर भी मूड बनाते हुए नजर आ रहे हैं दरसल बिहार के सीम नितीश कुमार की कही गई एक बात नहीं कई सवालों को जन दी दिया है उन्होंने कहा कि लोगसभा चुनाव समय से पहले हो सकते हैं उन्होंने इंजीनियर और अपने अधिकारियों को जल से जल योजनाओं को पूरा करनी का आदीश दिया है मुख्यमंत्री ने जैसे ही ये टिपणी की इसको लेकर चर्चाओं का दौर शुरू हो गया है माना जा रहा है कि सीम नितीश मद्यावदी चुनाव का मूट बना रही है अगर ऐसा होता है तो नितीश उमार और महागचबंदन के लिए बीजेपी से मुकाबले का बड़ा दाव होगा देखा जाए तो लोगसभाचुनाव का राना नितीश उमार के अधिकार च्छेतर से बाहर की बात है लेकिन विदानसभा चुनाव उनके अधिकार छेत्र का मामला है बले मुक्षे मंत्र नितीश मार ने केंद्र के कंदे पर रखकर बंदूग चलाई हो मगर यह निशाना कहीं न कहीं राज्य से जुड़ा हुआ ही है ब्यार की राज़रीती को करीब से देखने वालों का अंदाजा है कि नितीश मार तमाम योजनाओं को जल्दी जल्दी पूरा कराने का अधिश इसलिए दे रहे हैं ताकि इन कामों के आधार पर वो समय से पहले विदानसभा का चुनाव करा सके गौर तलब है कि समय से पहले हो सकते हैं लोगसभा चुनाव मुक्चे मंतर नितीश मार का ये कहना कहीं बढ़ निगाहीं कहीं बढ़ निशाना जैसा नज़रा रहा है बियार के राजरीती पर निगा रखने वाले पत्रकार ये मानते हैं कि लोग सभा चुनाव नहीं वलकि विदान सभा चुनाव भी अपने समय से पहले हो सकता है जी हाँ ये बिहार के मुक्चे मंतर नितीश मार की रणनीती हो सकती है कि समय से पहले विदान सबा चुनाफ करवा दिया जाए विदान सबा भंग करने का अधिकार उनके पास है विदान सबा और विदान परिशद दोनों में ही अध्यक्ष और सबापती जेडीउ के हैं वियार में साशन और सत्ता पर भी उनी का कब्जा है और सबसे बड़ी बात बीजेपी अभी विधान सभा चुनाफ को लेकर तैयारी में बिलकुल भी नहीं है कहते हैं अपने दुश्मन पर तब हमला करना चाहिए जब वो या तो तैयार नहो या उसकी तैयारी नहो इस वक्त बीजेपी दोनों ही मोचे पर कमजोर है बीजेपी अभी लोगसभा चुनाफ को लेकर तैयारी में जुटी हुई है लोग सभा को लेकर ही रनीती बना रही है निताओं के दोरे सेट कर रही है कुल मिलाकर बीजेपी फिलाल बिहार विदान सभा को लेकर जरा भी तयार नहीं है ऐसे में अगर बिजेपी पर विदान सभा चुनाफ ठोक दिया जाए तो इसके लिए दोनों फ्रेंट पर एक साथ मुकाबला करना मुश्किल हो सकता है लोगसभा चुनाव में महज कुछ महीनों का वक्त बाकी रह गया है और बीजेपी की पूरी पैनी नजर लोगसभा चुनाव पर है ऐसे में अगर मुक्षमिंद्री नितीशमा ने बड़ा दाओ खेलते हुए बिहार में पहली ही विदान सबा के चुनाव करा लिए तो इससे बीजेपी को बड़ा जटका लग सकता है और बीजेपी की तयारी धरी की धरी रखी जा सकती है क्योंकि बीजेपी ने विदान सबा चुनाव को लेकर कोई तयारी नहीं की है और आने वाला एक साल बीजेपी के लिए बेहत एहम आना जा रहा है फुला के लिए इस खबर में अतना ही नमस्का